Hello everyone, welcome to my seat in NEET YouTube channel. तो इस video में हम लोग देखने वाले हैं जितने भी स्टूडेंट उत्तर प्रदेश में BSc Nursing course में एडमिशन ले लिए हैं 2020 बैच में, तो अभी तो उनके लिए क्या है, कैसे कौन-कौन से subject पढ़ने हैं और सिलेबस क्या है और कौन से बुक से पढ़ेंगे। तो बुक दो तरीके की बुक आती है मार्केट में ना। एक बुक ऐसी होती है कि आप वो पढ़ के आप एंट्रेंस एग्ज़ाम दे लेंगे, आपका जो एग्जामिनेशन होगा वहाँ पे वो एग्ज़ाम देके आप अच्छे से पास हो सकते हैं। और एक बुक आती है पास भी होंगे और आपको नॉलेज भी होगा। तो बुक कौन सी आपको लेनी है, वो पास भी हो जाएंगे और अच्छा नॉलेज भी हो जाएगा। तो कौन सी बुक बेस्ट होती है। तो अगर आपको मान लीजिए आफ्टर BSc Nursing complete करने के बाद तो आपको एंट्रेंस एग्ज़ाम देके गवर्नमेंट जॉब मिलते हैं ना, तो आप अगर ये बुक लेते हैं तो आपके लिए बेटर है। ऐसे तो अच्छा लगेगा कि यही बुक मैं लूँ, क्योंकि जो बुक वही पढ़ूँ जो बस पास हो जाऊँ, तो लेकिन अच्छा लगता है। लेकिन ये बुक अगर आप लेंगे थोड़ा महंगी होता है, मोटी होती है, महंगी भी होती है, तो ये बुक अगर पढ़ते हैं तो अच्छा है। नहीं तो फिर जब आप थर्ड ईयर फोर्थ ईयर में जाएंगे तो सोचेंगे काश मैंने ये बुक पढ़ी होती। तो इसीलिए फ़र्स्ट ईयर से ही अपनी अच्छी बुक प्रेफर करिए। नेक्स्ट video इसके बाद मैं बुक के ऊपर भी बना दूंगा कि कौन-कौन सी बुक से पढ़ाई करनी है। वैसे तो इस video में मैं नर्सिंग ये बताने वाला हूँ कि सिलेबस के क्या-क्या आपको पढ़ने हैं और कौन-कौन से subject. इसके पहले एक video बनी थी, उसमें subject बताया था कौन-कौन से subject आपको पढ़ने पड़ेंगे, कितने नंबर का होता है, कितने नंबर गेन करने पड़ते हैं आपको एग्जामिनेशन में, आपको फ़र्स्ट ईयर क्लियर करने में। तो वो video आप ज़रूर देखिएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी प्रोवाइड कर दूंगा। तो चलिए आपका नर्सिंग फाउंडेशन देखते हैं कि नर्सिंग फाउंडेशन की एक बुक आपको एक एक सिलेबस में इंक्लूड किया गया है। आपको ये भी subject पढ़ने पड़ेंगे नर्सिंग फाउंडेशन। नर्सिंग फाउंडेशन जब पढ़ेंगे तो उसमें आप इंट्रोडक्शन के बारे में पढ़ेंगे। इंट्रोडक्शन में हेल्थ से रिलेटेड आपको काफ़ी चीज़ें उसमें आपको पढ़नी पड़ेंगी। तो ये चीज़ हो जाएगा हेल्थ से रिलेटेड, ये देख लीजिए इंट्रोडक्शन पार्ट फर्स्ट chapter ही होगा। सेकंड आपका नर्सिंग प्रोफेशन, तो ये दोनों, दोनों जो chapter हैं फर्स्ट और सेकंड दोनों मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नर्सिंग प्रोफेशन क्या होता है, नर्स अगर आप बनेंगे तो बेस्ट नर्स आप कब बनेंगे, जब आपको ये सब नर्सिंग प्रोफेशन के बारे में पूरा पता होगा। सेकंड chapter और क्या नर्स की क्वालिटी होती है, क्या वैल्यू होता है, तो ये सब सेकंड chapter में पढ़ेंगे। हॉस्पिटल एडमिशन एंड डिस्चार्ज, तो ये पढ़ेंगे कि जो पेशेंट होता है हॉस्पिटल में एडमिट किया जाता है, फिर उसको डिस्चार्ज किया जाता है, अगर वो हॉस्पिटल छोड़ के भाग जाता है बिना बताए, तो ये सब इसमें लामा डामा सब पढ़ेंगे। नेक्स्ट chapter जो फोर्थ यूनिट आप पढ़ेंगे, फोर्थ यूनिट में आप communication and nurse patient relationship, nurse और पेशेंट के रिलेशनशिप के बारे में पढ़ेंगे, कैसे कम्युनिकेट करेंगे एक दूसरे से, तो ये फोर्थ यूनिट हो जाएगी। और फिफ्थ यूनिट जब आप पढ़ेंगे तो fifth unit the nursing process, nursing process के बारे में पढ़ेंगे, कैसे असेसमेंट आप करेंगे कैसे, नर्सिंग प्रोसेस में क्या क्या आता है जानते हैं। नर्सिंग प्रोसेस में आपका असेसमेंट आएगा, डायग्नोसिस आएगा, प्लानिंग आएगा। पहले पेशेंट का आप असेसमेंट करेंगे, फिर डायग्नोसिस करेंगे, फिर प्लान बनाएंगे। प्लानिंग के बाद आप क्या करेंगे, प्लानिंग के बाद आप इम्प्लीमेंटेशन करेंगे, जो आप प्लान बनाएंगे उसको उस पर लागू करेंगे। फिर जब लागू कर देंगे तो इवेल्युएशन करेंगे, देखेंगे क्या पेशेंट का आउटकम है, फिर आपको रिपोर्ट करेंगे डॉक्टर को। ये चीज़ है। तो सिक्स्थ नंबर पे आप देखेंगे डॉक्यूमेंटेशन एंड रिपोर्टिंग आप पढ़ेंगे सिक्स्थ यूनिट। और सेवन्थ नंबर यूनिट आप वाइटल साइन के बारे में पढ़ेंगे, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट यूनिट है। वाइटल साइन पढ़ेंगे जिसमें आपका क्या आएगा, बॉडी टेम्परेचर आता है। आपका वाइटल साइन में कौन कौन से साइन आते हैं, बॉडी टेम्परेचर आता है। नेक्स्ट आपका आता है पल्स आता है, तो पल्स आएगा, रिस्पायरेशन आएगा, और नेक्स्ट एक आपका आएगा ब्लड प्रेशर आएगा। ये सब आपके वाइटल साइन में आएंगे जो कि आपको पढ़ने पड़ेंगे। नेक्स्ट यूनिट जो होगी आपकी एट्थ यूनिट होगी, वो होगी हेल्थ असेसमेंट। हेल्थ असेसमेंट में आपका फिजिकल एग्जामिनेशन आएगा, ये भी इंपॉर्टेंट है। फिजिकल एग्जामिनेशन में आपका इंस्पेक्शन, परकशन हो गया, अल्फेक्सेशन, ये सब आपको अच्छे से पढ़ने पड़ेंगे फिजिकल एग्जामिनेशन में। नेक्स्ट जो आपकी यूनिट आएगी नाइन्थ नंबर पे यूनिट आएगी मशीनरी इक्विपमेंट एंड लिनन, तो ये आपका इक्विपमेंट के बारे में पढ़ेंगे। और आपकी tenth unit meeting and needs of patient, तो ये भी यूनिट आपको पढ़ने पड़ेंगे। हाइजीन इसी में, इसी यूनिट में आएगा। और नेक्स्ट यूनिट जो हम लोग पढ़ने वाले हैं, ये देखिए नेक्स्ट यूनिट नंबर कौन सा आपका यूनिट आने वाला है, तो इतने यूनिट आप लोग पढ़ेंगे। और फ़र्स्ट ईयर में फ्लूइड इलेक्ट्रोलाइट, ये भी बॉडी फ्लूइड एंड बैलेंस, ये भी इम्पोर्टेंट है, तो ये काफ़ी बड़ा है। और अलेवेंथ यूनिट जो आप पढ़ेंगे इन्फेक्शन कंट्रोल एंड क्लिनिकल, ये भी यहाँ से भी एक क्वेश्चन बनते ही हैं, तो ये भी इम्पोर्टेंट मान के चलिए। नोजोकोमियल इन्फेक्शन खूब पूछा जाता है, जो हॉस्पिटल से एक्वायर्ड होता है इन्फेक्शन उसको नोजोकोमियल इन्फेक्शन कहते हैं। ये भी खूब क्वेश्चन पूछते हैं। अगर फाइनल में नहीं पूछा जाता फ़र्स्ट ईयर में तो इंटरनल एग्जाम में, जो कॉलेज में इंटरनल एग्जाम होते हैं, फाइनल एग्जाम भी कॉलेज में ही होता है लेकिन इंटरनल एग्जाम होते हैं, उसमें ज़रूर नोजोकोमियल इन्फेक्शन ज़रूर पूछ लेते हैं टीचर्स, क्योंकि इंपॉर्टेंट होता है। आप हॉस्पिटल में वर्क भी करते हैं तो नोजोकोमियल इन्फेक्शन के बारे में पता भी होना चाहिए। ट्वेल्थ यूनिट देख लीजिए, एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ मेडिकेशन, ये भी ड्रग्स इसके बारे में पढ़ेंगे कि ड्रग्स कैसे कैसे दिया जाता है, ड्रग्स क्लासिफिकेशन के बारे में इस यूनिट में, तो ट्वेल्थ यूनिट पढ़ेंगे। फिर नेक्स्ट यूनिट आएंगे थर्टीन नंबर यूनिट, ये देखिए meeting needs of pre operative patient, ये पढ़ेंगे। नेक्स्ट यूनिट जो पढ़ेंगे ये आपका देख लीजिए fourteen unit meeting special need of the patient पढ़ेंगे। फिर नेक्स्ट यूनिट पढ़ेंगे आप, ये देखिए आपकी fifteen number care of terminal ill patient, ये पढ़ेंगे। और आपका सोलह नंबर पे professional nurse concept and practice पढ़ेंगे। तो ये सब चीज़ हो जाएगी। नेक्स्ट हम लोग जो सब्जेक्ट पढ़ेंगे तो ए, अगर एक ही वीडियो में आप लोग देखना चाहते हैं तो वीडियो तो लॉन्ग तो बनेगा ही, तो एक ही वीडियो में चलिए सोचते हैं, देखते हैं कि कितना लंबा वीडियो बनेगा कि एक वीडियो में सभी हो जाएं। तो नर्सिंग फाउंडेशन की थी। नेक्स्ट सब्जेक्ट हम लोग बात करेंगे किस पे, चलिए देखते हैं।
नेक्स्ट subject की हम लोग बात कर लेते हैं, माइक्रोबायोलॉजी की बात कर लेते हैं। तो माइक्रोबायोलॉजी में देख लीजिए आप इंट्रोडक्शन के बारे में पढ़ेंगे, जनरल कैरेक्टरिस्टिक ऑफ माइक्रोब्स के, इन्फेक्शन कंट्रोल इंपॉर्टेंट chapter हैं ये सब। और माइक्रोबायोलॉजी जब पढ़ेंगे पैथोजेनिक ऑर्गेनिज्म आप पढ़ेंगे, इम्यूनिटी के बारे में पढ़ेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट chapter ये भी होता है। आप जब पढ़ेंगे तो आपको वहाँ पे पता चलेगा कि यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये आपका माइक्रोबायोलॉजी का थोड़ा सिलेबस कम होता है, लेकिन सभी इंपॉर्टेंट हैं। आपका यूनिट फाइव यूनिट पढ़ेंगे और जो कि इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं कि माइक्रोबायोलॉजी के अलावा आप कौन सा subject आप जब BSc nursing first year पढ़े में पढ़ेंगे तो कौन कौन से subject. माइक्रोबायोलॉजी ओनली आपका साठ घंटे का subject है, तो साठ घंटे में आपको टीचर्स वहाँ फिनिश करेंगे माइक्रोबायोलॉजी subject. आप सीपी बवेजा की बुक प्रीफर कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट subject भी देख लेते हैं। नेक्स्ट subject आप BSc nursing first year में एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी पढ़ेंगे, जो कि रॉस एंड विल्सन की बुक अच्छी होती है। नेक्स्ट video बुक पे ही आएगी, आप लोग प्लीज़ वेट जरूर करिएगा। बुक अभी ऐसा नहीं कि आप एडमिशन तुरंत ले हैं तुरंत बुक ले लीजिए, पहले आप लगभग एक मंथ तक आप पढ़िए, पहले देखिए टीचर्स से पूछिए कौन सी बुक ले, तभी आप बुक प्रीफर करिएगा। एनाटॉमी में आप introduction, anatomical term, organisation of human body के बारे बारे में पढ़ लेंगे। फिर स्केलेटल सिस्टम तो हम लोग पढ़ के पढ़े ही रहते हैं, मस्कुलर सिस्टम ये सब पढ़ेंगे, नर्वस सिस्टम भी पढ़ेंगे, सेंसरी आर्गन पढ़ेंगे, फिर सर्कुलेटरी एंड लिम्फेटिक सिस्टम। आप सेंसरी आर्गन कौन से होते हैं, जैसे स्किन हो गया, आई हो गया, ईयर हो गया, नोज हो गया, टंग हो गया, ये सब सेंसरी आर्गन होते हैं। सर्कुलेटरी एंड लिम्फेटिक सिस्टम के बारे में पढ़ लेंगे। फिर रिस्पायरेटरी सिस्टम में पढ़ेंगे, ये भी इंपॉर्टेंट होता है। डाइजेस्टिव सिस्टम काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, एक्सक्रीटरी सिस्टम इंपॉर्टेंट होता है, एंडोक्राइन सिस्टम से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। रिप्रोडक्टिव सिस्टम इंक्लूडिंग ब्रेस्ट भी है इसी में। नेक्स्ट आप फिजियोलॉजी एनाटॉमी देख लीजिए। फिजियोलॉजी में, फिजियोलॉजी और एनाटॉमी में आप देखेंगे एकदम सिमिलर लगता है कि मतलब सेम है, लेकिन थोड़ा थोड़ा डिफरेंट है, क्योंकि फिजियोलॉजी के कंडीशन पे यहाँ पे आपका एंजाइम हार्मोन यहाँ पे आपको मिलेंगे, क्योंकि ये फिजियोलॉजी में भी सेल सेल के बारे में पढ़ेंगे, स्केलेटल सिस्टम के बारे में, मस्कुलर सिस्टम जो कि एनाटॉमी में भी पढ़ेंगे, नर्वस सिस्टम थोड़ा सा डिफरेंट रहेगा, एक जगह पढ़ लेंगे हो जाएगा एग्जामिनेशन में। Circulatory system, respiratory system, digestive system, excretory system, तो ये सब आप physiology, sensory, endocrine, reproductive system, lymphatic, तो ये सब आप पढ़ेंगे। नेक्स्ट चलिए subject हम लोग देखते हैं कि नेक्स्ट subject एनाटॉमी हो गया, नर्सिंग फाउंडेशन हो गया, माइक्रोबायोलॉजी हो गया, एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी हो गया। नेक्स्ट subject की बात करते हैं। नेक्स्ट subject जो पढ़ेंगे आप, एक subject पढ़ेंगे न्यूट्रिशन एंड बायोकेमिस्ट्री। ये भी हम लोग इंटर में पढ़े रहते हैं, लेकिन यहाँ पे थोड़ा इंटर में जब हम लोग प्रिपरेशन करते हैं ना, तो क्या होता है वहाँ पे ऑब्जेक्टिव हम लोग को करना पड़ता है ज़्यादा, तो ऑब्जेक्टिव पे फोकस होता है, तो ऑब्जेक्टिव पे तो टिक करने रहते हैं। और यहाँ पे क्या हो जाता है, जब आप जब नर्सिंग first year में जब आप पढ़ेंगे तो वहाँ सब्जेक्टिव में लिखना रहता है काफ़ी, एकदम समझिए कि चालीस चालीस, अड़तीस, चालीस पेज का आपका पूरा मिलता है कॉपी जो आपको फुल करने रहते हैं। तो आपका स्पीड भी अच्छा होना चाहिए एग्जामिनेशन में, तभी आप अच्छे नंबर गेन करेंगे। तो चलिए न्यूट्रिशन एंड बायोकेमिस्ट्री में देखिए इंट्रोडक्शन के बारे में पढ़ेंगे। कार्बोहाइड्रेट काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है कार्बोहाइड्रेट न्यूट्रिशन में। फैट, प्रोटीन ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एनर्जी, विटामिन ये सब आप पढ़ेंगे और मिनरल्स भी पढ़ेंगे, वाटर एंड इलेक्ट्रोलाइट और कुकरी रूल्स एंड प्रिजर्वेटिव जैसे जो खाने वाले होते हैं प्रिजर्व किए जाते हैं बैलेंस डाइट के फॉर्म में पढ़ेंगे। Role nurse and nutrition programme के बारे में पढ़ेंगे। नेक्स्ट बायोकेमिस्ट्री में भी इंपॉर्टेंट होता है, ये भी यहाँ पे से पच्चीस तीस नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इंट्रोडक्शन पढ़ेंगे, सेल मेम्ब्रेन के बारे में, composition, metabolism, carbohydrate, monosaccharide, disaccharide, polysaccharide, oligosaccharide सब इसमें पढ़ेंगे। मेटाबॉलिज्म पैथवे पढ़ेंगे, ग्लाइकोलिसिस, क्रेब साइकिल, ग्लाइकोनियोजेनेसिस, ग्लाइकोलिसिस ये सब पढ़ेंगे इसमें जाके। Composition of metabolism of lipid के बारे में पढ़ेंगे, हाई डेंसिटी, लो डेंसिटी ये सब आप इसमें बायोकेमिस्ट्री में भी पढ़ लेंगे। Composition of vitamin and mineral, immunochemistry के बारे में थोड़ा पढ़ेंगे। तो इतना सिलेबस हो जाएगा, ये सब आपको पढ़ लेंगे आप आसानी से। चलिए नेक्स्ट सब्जेक्ट देखते हैं। बायोकेमिस्ट्री फर्स्ट पे क्या हो गया, फर्स्ट पे नर्सिंग फाउंडेशन, माइक्रोबायोलॉजी और थर्ड पे आपका एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी, फोर्थ पे आप बायो न्यूट्रिशन, बायोकेमिस्ट्री। फाइव नंबर पे देखते हैं कौन सा सब्जेक्ट आप पढ़ेंगे। पांचवा जो सब्जेक्ट आप पढ़ेंगे साइकोलॉजी। ये काफ़ी टफ हो जाता है क्योंकि हम इंटर और अलेवेंथ टेंथ में साइकोलॉजी तो पढ़े नहीं रहते हैं ना, तो साइकोलॉजी काफ़ी टफ हो जाता है। लेकिन अगर आप वहाँ पढ़ेंगे, अच्छे से पढ़ेंगे तो साइकोलॉजी हो जाएगा, क्योंकि थोड़ा सराउंडिंग में सोच के आप लिख सकते हैं। सब्जेक्टिव में ज़्यादा सोचना पड़ता है और लिखना भी ज़्यादा पड़ता है, तो ज़्यादा सोचिए और ज़्यादा लिखिए। तो चलिए साइकोलॉजी भी देख लेते हैं। साइकोलॉजी इंट्रोडक्शन के बारे में पढ़ेंगे। इंट्रोडक्शन से एक क्वेश्चन, जितने भी आप सब्जेक्ट पढ़ेंगे सभी के इंट्रोडक्शन इंपॉर्टेंट होते हैं। एक क्वेश्चन आपको इंट्रोडक्शन से आना ही है, या इंटरनल या एक्सटर्नल। तो बायोलॉजी आप बिहेवियर देख लीजिए, इसमें सेकंड ये भी इंपॉर्टेंट चैप्टर होता है। कॉग्निटिव प्रोसेस, यहाँ से भी एक क्वेश्चन आते हैं कॉग्निटिव प्रोसेस से। और नेक्स्ट आपका मोटिवेशन एंड इमोशनल प्रोसेस, एक क्वेश्चन यहाँ से भी बनता है। पर्सनालिटी, तो ये भी इंपॉर्टेंट चैप्टर यूनिट होती है। और डेवलपमेंट एंड साइकोलॉजी, ये भी इंपॉर्टेंट यूनिट होती है, ये भी एक क्वेश्चन यहाँ से आते हैं। सेवन्थ नंबर यूनिट जो है mental hygiene and mental health, ये भी देख लीजिए। नेक्स्ट साइकोलॉजिकल असेसमेंट, और आप पढ़ेंगे इतना तो आप यूनिट, आप एट यूनिट तक आप साइकोलॉजी में पढ़ेंगे। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि नेक्स्ट यूनिट, नेक्स्ट सब्जेक्ट क्या है। हम लोग ये पांच सब्जेक्ट हो गए। फर्स्ट पे देख लीजिए, फर्स्ट पे हम लोग क्या देखे, नर्सिंग फाउंडेशन देखे, सेकंड पे माइक्रोबायोलॉजी, थर्ड पे एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी देखे, फोर्थ पे बायोकेमिस्ट्री एंड न्यूट्रिशन देखे और फिफ्थ पे साइकोलॉजी देखे। और सिक्स्थ नंबर पे चलिए देखते हैं कि आपको कौन से subject पढ़ने पड़ेंगे। तो जो नेक्स्ट आपका subject है सिक्स्थ नंबर का, सिक्स्थ नंबर पे आपको इंग्लिश भी इंटर, आपको इंग्लिश का भी एग्ज़ाम देना पड़ेगा। और काफ़ी स्टूडेंट कहेंगे आप काफ़ी तेज़ बोल रहे हैं, कम समय में कराना है ना, तो इसीलिए थोड़ा तेज़ हो रहा है। इसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा, आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे इसके डाल दूंगा पीडीएफ के लिंक, वहाँ से आप कर लेंगे या फिर देखेंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हो जाएगा तो हो जाएगा, नहीं तो आप टेलीग्राम ज्वाइन करेंगे, वहाँ पे ये सब पीडीएफ आपको मिल जाएंगे। तो देखिए इंग्लिश में आपको इंग्लिश और इसका नेक्स्ट जो होगा ना, एक कंप्यूटर का भी पेपर होगा। ये सब बेसिक आएंगे, कंप्यूटर के बेसिक्स जो होते हैं वही पूछे जाएंगे। इतना नहीं होगा कि कंप्यूटर में बहुत घुस घुस के पूछा जाएगा क्वेश्चन, नहीं, एकदम बेसिक से क्वेश्चन रहेंगे वही इंग्लिश में भी। तो इसमें देख लीजिए आप सिलेबस वाइज देखेंगे तो इतना कठिन नहीं लगेगा। तो फर्स्ट यूनिट आप पढ़ लेंगे, second unit read and comprehensive prescribe के बारे में, बैरियर्स नोट टेकिंग, ये सब, स्पोकन इंग्लिश के बारे में थोड़ा पढ़ेंगे और लिसनिंग कंप्रहेंशन के बारे में। तो ये सब एडिशनल, अभी एडिशनल सब subject हैं, तो ये भी आपको पढ़ने पड़ेंगे। और नेक्स्ट जो आप पढ़ेंगे कंप्यूटर के बारे में, तो नेक्स्ट जो subject होगा वो कंप्यूटर भी आप बेसिक से पढ़ लेंगे। वहाँ पे आप जब एडमिशन लेंगे कोई भी यूनिवर्सिटी में तो वहाँ इंग्लिश और कंप्यूटर के भी टीचर आपको मिलेंगे। और आपको जो अच्छे गवर्नमेंट कॉलेज से अगर आप करेंगे तो वहाँ पे कंप्यूटर लैब भी मिलेगा, वहाँ पे आप कंप्यूटर भी चलाएंगे और काफ़ी चीज़ वहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट हो गया, सब चीज़ें उसमें विंडो विंडो के बारे में पढ़ेंगे तो नॉलेज हो जाएगा। तो आपको टोटल कितने subject हो गए, टोटल आपके जो subject हो गए वो टोटल subject आपके हो गए सात। तो सात आपको पेपर भी कितने देने पड़ेंगे, आपको सात पेपर टोटल देने पड़ेंगे। तो ये चीज़ हो गया। और प्रैक्टिकल और प्रैक्टिकल टोटल मिला के आपके नौ सौ नंबर के हो जाते हैं, जो पिछले वीडियो, इसके पहले वीडियो में मैंने सब अच्छे से बताया था। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में फिर आपको पेपर दिखाएंगे कि कैसे पेपर पूछे जाते हैं BSc nursing first year जब आप एडमिशन ले लेते हैं, वहाँ पे जब एग्ज़ाम होता है तो कैसे पेपर आते हैं इंटरनल और एक्सटर्नल के। चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे और आप लोग चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करके रखिए। और मैं नेक्स्ट ईयर भी अपने दोस्तों से चैनल के बारे में ज़रूर बताएं जो BSc nursing paramedical pharmacy का एंट्रेंस एग्जाम देंगे, तो मैं अपने चैनल पे फिजिक्स और केमिस्ट्री बायोलॉजी अच्छे से प्रिपरेशन करा देता हूं कि आसानी से सिलेक्शन हो जाए, जो कि अभी दो साल से काफ़ी स्टूडेंट चैनल के माध्यम से सिलेक्शन लिए भी होंगे। और अगर आप भी हेल्प लिए होंगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और दोस्तों को ज़रूर चैनल के बारे में बताएं। चैनल का नेम क्या है, seat in NEET channel, YouTube पे आप एक बार ज़रूर सर्च करें अगर आप पहली बार चैनल पे आए हैं तो। ये है seat in NEET channel, YouTube पे आप ज़रूर सर्च करें। Thank you, धन्यवाद।